बालाकोट एयर स्ट्राइक को एक महीना हो गया है, लेकिन पाकिस्तान ने बालाकोट हवाई हमले से हुए नुकसान को मानने से साफ साफ इनकार कर दिया है। यह हवाई हमला भारतीय वायुसेना ने आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद के बालाकोट में स्थित ठिकाने पर छब्बीस फरवरी को किया था। ये बात भारतीय वायुसेना प्रमुख बी एस धनोआ ने शुक्रवार को कही है। उन्होंने कहा कि सबूत आंखों के सामने हैं, लेकिन देखना नहीं चाहते। उन्होंने इस बात पर जोर देते हुए कहा कि भारतीय लड़ाकू विमानों ने अपने लक्ष्यों पर सटीक निशाना लगाया था। धनोआ से जब ये सवाल पूछा गया कि पाकिस्तान ने भारतीय वायुसेना की कार्रवाई को लेकर कहा था कि इससे कोई नुकसान नहीं हुआ, तो इस पर धनोआ ने अमेरिकी गायक बॉब डायलन के उन्नीस सौ तिरसठ में आए एल्बम का संदर्भ देते हुए कहा, यह आपके सामने है, लेकिन आप उसे देखना नहीं चाहते। मैं केवल डायलन की याद दिला सकता हूं। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल पर हुए आत्मघाती हमले के जवाब में भारतीय वायुसेना ने बालाकोट में आतंकी ठिकानों पर हवाई हमला किया था। चौदह फरवरी को हुए पुलवामा हमले में चालीस जवान शहीद हो गए थे। भारतीय वायुसेना के मिराज ने बालाकोट में तीन लक्ष्यों पर पांच इजरायली मूल के स्पाइस दो हज़ार बमों से निशाना लगाया था। ये जानकारी पहचान न बताने की शर्त पर भारतीय वायुसेना के दो अफसरों ने दी है। प्रत्येक बम में अस्सी किलो विस्फोटक था, जो नौ सौ किलो की स्टील के खोल में था। इससे जहां हमला किया गया है वहां मौजूद लोग भी नहीं बचते। एक अन्य अधिकारी ने कहा कि बम अपने निशाने पर जाकर लगे, जिससे इमारतों में अस्सी से नब्बे सेंटीमीटर तक के छेद हो गए। धनोआ ने कहा कि प्रभाव के बिंदु उन्हें दिखाई देते हैं, जिन्हें पता है कि कहां देखना है। इससे पहले शुक्रवार को प्रधानमंत्री narendra modi ने ओडिशा में चुनावी रैली के दौरान भारतीय वायुसेना की कार्रवाई पर सवाल उठाने के लिए विपक्षी दलों की कड़ी निंदा की थी। उन्होंने कहा था,
सेना ने पाकिस्तान को मुंह की खाने के लिए मजबूर किया कि नहीं किया है? आपको भरोसा है? आपको विश्वास है? ये हमारे विरोधियों को नहीं है। एक महीना हो गया, पाकिस्तान लाशें गिनने में लगा हुआ है और ये सबूत मांग रहे हैं।
अट्ठाईस फरवरी को वायुसेना ने कहा था कि उसके पास विश्वसनीय सबूत है कि मिराज दो हज़ार ने अपने लक्ष्य पर सटीक निशाना लगाया था। इसके सबूत के तौर पर सैटेलाइट और रडार तस्वीरें भी दिखाई गई हैं, जो सरकार को सौंप दी गई। बालाकोट हवाई हमले के एक महीने बाद भी वायुसेना हाई अलर्ट पर है और किसी भी कार्रवाई के लिए पूरी तरह से तैयार है। भारत और पाकिस्तान के बीच अभी भी तनाव बना हुआ है। बालाकोट हवाई हमले के बाद सत्ताईस फरवरी को पाकिस्तान ने भारत के सैन्य प्रतिष्ठान पर एफ सोलह से हमला किया था, लेकिन भारतीय वायुसेना की जवाबी कार्रवाई के बाद पाकिस्तान के लड़ाकू विमानों को वापस लौटना पड़ा था। इसी दौरान भारत और पाकिस्तान दोनों ने अपना एक एक लड़ाकू विमान खो दिया। भारत के मिग इक्कीस लड़ाकू विमान ने पाकिस्तान के एफ सोलह को मार गिराया था, जिससे वो सैन्य प्रतिष्ठान पर हवाई हमला करने में नाकाम रहा।
भारत के मिग इक्कीस में वायुसेना के विंग कमांडर अभिनंदन थे, जिन्हें पाकिस्तान सेना ने हिरासत में ले लिया था। एक मार्च को उन्हें रिहा कर दिया गया। बारह मार्च को रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा था कि भारतीय वायुसेना ने पाकिस्तानी वायुसेना का सत्ताईस फरवरी को एफ सोलह लड़ाकू विमान मार गिराया था, लेकिन इस्लामाबाद इसे कभी स्वीकार नहीं करेगा। पुलवामा हमले के बाद से भारतीय नौसेना ने भी समुद्री सुरक्षा बढ़ा दी है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Tak।